तथागत बुद्ध ने इच्छा और अभिमान बढ़ने के बारे में क्या कहा? धम्मपद में गाथा है, असत वस्तुओं की इच्छा करता है, भिक्षुओं में बड़ा बनकर उनसे सत्कार चाहता है, मठ में स्वामीपन चाहता है, अन्य कुलों एवं संप्रदाय के लोगों से पूजा चाहता है। आज्ञा या कर्म जो कुछ मैं करूँ उसी को गृहस्थ तथा विरक्त माने कृत्य अकृत्य के लिए जो भी मैं विधान कर दूँ उसी को मानकर सब मेरी ही अधीनता में रहें। इस प्रकार मूर्ख मनुष्य का संकल्प होता है, इससे उसकी इच्छा और अभिमान बढ़ते हैं। घर गृहस्थी त्याग कर विरक्त होने वालों में कितने लोग ऐसे हैं जो मठाधीश, महंत, आचार्य, मंडलेश्वर, महामंडलेश्वर, गुरु, जगत गुरु आदि बनने के व्यामोह में राजनीति, छल कपट, आपाधापी आदि करने के लिए तैयार हो जाते हैं। कुछ तो मुकदमे, दलबंदी और हत्याकर्म में भी लग जाते हैं। इन बुद्धिमानों को यह भी याद नहीं रहता कि हमने मरने का चिन्ह साधु वेश लिया है। साधु वेश सब कुछ के त्याग के लिए है। अपने को सबसे पीछे और नीचे तथा अकिंचन किए बिना कोई परम शांति नहीं पा सकता। सांसारिक चाहनाएँ और निर्वाण एक साथ नहीं चल सकते। पूज्य तथागत बुद्ध कहते हैं कि जो साधु वेशधारी इस तरह पद, ऐश्वर्य, सम्मान और स्वामित्व का भूखा है, उसके भीतर तृष्णा और अभिमान बढ़ते हैं और वह अपने वर्तमान और भविष्य दोनों को दुखमय बनाता है। ऐसे लोगों को वे मूर्ख कहते हैं। नमो बुद्धाय।